हाव रूफिक्स वान प्लस ट्री आटोमेटिकली वाइफ़ाई टर्निंग ऑन प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों स्वागर अब सभी का तेकिराज योटूब चैनल पर तो दोस्तों अगर आपके मॉबाइल पे आपके जो वाइफ़ाई है वो आटोमेटिकली ऑन हो रहा है तो जिसके वज़ए से यह हमें प्रॉब्लम आते हैं ठीकर नटीर तो पहले तो मैं आपको सेटिं बताऊंगा कि कौन सा सेटिंग रिकश्राऀब को सुलूजैंगा सारे सारो मैं आपको कुछ एक्स एक्सरा सुलूजब भी दूंगा जिसको आपको मदद मिल सके ठीकर तो बस प्रोब्लम हो सकते सेक्स पर जाईएे वाइफाई नेत्रोट वाइफाई कोकी आउप फर वाइफस पर जाए यह सेटिंग को बंद कर दिगे तो यह सेटिंग जोई लूज्टिए्यस आपका आउ रहेगा तो आपके वाइफाई ऑटोमेटिक अन होते रहेगा तो आपको यह सेटिंग ब्सीगर बंद कर देना है तो यह सेटिंग। बंद कर देना है वाइफव× ze टर्ण ऑन वाइब आटोमेटिक कर दो ठीक है तो इस सेटिंग कसले इसका क्या घ। अपको वाइफeld के बटन पर आपको क्लिक कर देना है दो सेगेंड के लिए ठीक है डबा के रखना है ओके कर देना है यहाँ पर स्क्रीन पर और आपके मोबाइल सेफ मोड पर रिबूट हो जाएगा ठीक है तो नेक्स्ट पर दोस्तों आपको क्या करना है सेटिंग पर जाना है स्क्रॉल password देखे आपको reset कर देना है अपना mobile network setting इसके बाद दोस्तों आपका problem solve हो जाएगा सारे साथ दोस्तों अगर आपका mobile software update नहीं है तो system पर जाए system update पर क्लिक कीजिए और software को update कीजिए ठीक है तो अगर आपका Wi-Fi automatic on होते तो आप इस solution को follow up कर सकते हैं उमिद करते दोस्तों आपको ये वीडियो पसने होगा थैंक्स पर आचिंग